नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल technical delight में। दोस्तों उम्मीद करते हैं, आशा करते हैं आप सभी लोग जहां भी हैं स्वस्थ हैं एवं खुशहाल हैं। दोस्तों iti instructor जो Bihar के अंतर्गत btsc के अंतर्गत जो आपकी वैकेंसी आई थी उसका रिजल्ट जारी कर दिया गया, यानी स्कोर कार्ड आपका जो जारी कर दिया गया है, इससे रिलेटेड नोटिफिकेशन साइट पे अपडेट कर दिया गया है। जैसे ये btsc की मैंने Official website को विजिट किया है, B T S C dot B Bihar dot G O V dot in, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां से आप डायरेक्टली साइट को खुद से भी विजिट कर पाएंगे। ठीक है, इसमें जब नीचे के सेक्शन में लेटेस्ट अपडेट में आप आएंगे तो आप यहां देखेंगे नीचे की तरफ आके कि यहाँ पे दिया है कि important notice regarding advertisement number thirty eight oblique two thousand twenty three to fifty two oblique two thousand twenty three trade instructor degree and diploma holders के लिए, and advertisement number seven oblique two thousand twenty three to thirty six two thousand twenty three trade instructor I T I, यानी आईटीआई और डिप्लोमा डिग्री होल्डर्स के जितने भी कैंडिडेट्स थे उन सभी से रिलेटेड ये नोटिफिकेशन डाउनलोड करने के लिए दे दिया गया है। अब ये नोटिफिकेशन में क्या है, मैं आपको नोटिफिकेशन की तरफ लेकर चलता हूँ। ठीक है, ये देखिए नोटिफिकेशन है, इसमें आप देखेंगे ये ग्यारह छः दो हज़ार चौबीस का नोटिस है। उसके बाद पत्रांक संख्या तेरह सौ चौदह, ठीक है, इसमें आवश्यक सूचना में लिखा गया है विज्ञापन संख्या सात ऑब्लिक दो हज़ार तेईस से, यानी सात से लेकर छत्तीस तक जो पोस्टें थी वो किसके लिए थी, जि, जिन कैंडिडेट के लिए आईटीआई वाले थे उनके लिए। उसके में दिया गया है कि श्रम संसाधन विभाग विभाग Bihar पटना अंतर्गत निदेशालय नियोजन एवं प्रशिक्षण Bihar पटना के अधीनस्थ जो इतने भी आईटीआई संस्थान हैं उनमें रिक्त पदों के लिए जो दिनांक सात, नौ, दस और सोलह और छः को scvt हेतु आयोजित परीक्षा की गई थी, उपस्थित अभ्यर्थियों का परीक्षा अंक आयोग की वेबसाइट, ये Official website है, पर प्रकाशित किया जाएगा। आयोग के वेबसाइट पर दिनांक तेरह छः दो हज़ार चौबीस के अपराह्न से लॉगिन कर सकते अभ्यर्थी अपने अंक एवं योग्य ऑब्लिक अयोग्य होने की सूचना देख सकते हैं। यानी ऑफिशियल अपडेट दे दी गई है कि तेरह छः को आपका, यानी दोपहर के टाइम, यानी बारह बजे के बाद से लगभग साइट चलने लगेगी और उस पर आप अपना स्कोर देख पाएंगे और आपको पता चल जाएगा कि आप क्वालिफाइड हैं या नहीं क्वालिफाइड हैं। ठीक है, उसके बाद देखेंगे नीचे विज्ञापन की कंडिका तीन फर्स्ट डी तीन फर्स्ट एच जो विज्ञापन संख्या निकली थी तो उसमें पॉइंट बन के निकलते हैं, तो उन पॉइंटों के हिसाब से ये कह रहा है कि शर्तों का अनुपालन किया गया है। उक्त शर्तों के अनुसार लिखित परीक्षा सीबीटी टेस्ट रखी गई थी और उसमें जो मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स था जनरल के लिए, अदर कैटेगरीज के लिए, अर्हता प्राप्त नहीं करने वाले अभ्यर्थियों को नॉट क्वालिफाई किया गया है। जैसे चालीस परसेंट का क्राइटेरिया रखा गया था, अब किसी कैंडिडेट के थर्टी एट नंबर होंगे तो वो क्वालिफाई नहीं हो पाएगा, तो उसका लिख के आ जाएगा नॉट क्वालिफाइड। ठीक है, तो ये चीज़ इसमें दी गई है। उसके बाद देखते हैं आगे, प्रथम चरण में कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट में योग्य क्वालिफाइड अभ्यर्थियों के ऑनलाइन आवेदन की स्क्रूटनी विज्ञापन के शर्तों एवं अभ्यर्थियों द्वारा आवेदन अपलोडेड प्रमाण पत्रों के आधार पर प्रक्रियाधीन है। स्क्रूटनी के पश्चात केवल योग्य अभ्यर्थियों से ऑनलाइन आपत्ति दर्ज की ऑनलाइन आपत्ति दर्ज करने हेतु तिथि निर्धारित कर आयोग द्वारा अलग से सूचित किया जाएगा।
तो जैसे अगर आपकी जैसे ये चीज़ें दे दी जाएंगी क्वालिफाई नॉट क्वालिफाई का, तो अगर कोई आपत्ति भी अगर आपको दर्ज करनी होगी तो उसके लिए भी आपको टाइम दिया जाएगा, लेकिन जो कैंडिडेट क्वालिफाई होंगे केवल उन्हीं की आपत्ति दर्ज को लिया जाएगा। तदुपरांत प्रथम चरण सीबीटी मोड में क्वालिफाइड अभ्यर्थियों में से विज्ञापन की कंडिका तीन सेकंड के शर्तों के अनुसार कोटिवार मेधा क्रमानुसार अभ्यर्थियों को द्वितीय चरण के दस्तावेज सत्यापन यानी इसके बाद डीवी करवाया जाएगा आपका हेतु आमंत्रित किया जाएगा। इस संबंध में अलग से तिथि निर्धारित कर सूचना प्रकाशित की जाएगी। अगर आपका जब डीवी होगा तो उसके लिए भी आपको Official website पे इसी पर विजिट करने को पड़ेगा और ऑफिशियल अपडेट वहाँ वो btsc हमें प्रोवाइड करवा देगी। तो ये हो गया किसका, आईटीआई वाले कैंडिडेट्स का। और जो डिप्लोमा बीटेक वाले कैंडिडेट्स हैं उनमें भी सेम नोटिफिकेशन है, उनकी पेपर की डेट अलग थी, एक एक दो हज़ार चौबीस, दो तीन चार आठ और नौ, इन पाँच दिनों में आपका पेपर, छः दिनों में आपका पेपर था, ठीक है। तो उनके लिए भी सेम प्रोसीजर दिया गया है कि इनको भी, इनके लिए भी नोटिफिकेशन यही दिया गया है कि आपका जो क्वालिफाइंग मार्क्स है जो कुछ भी, तो वो तेरह छः दो हज़ार चौबीस, देखिए यहाँ पे टाइट डेट देख सकते हैं, सभी का तेरह छः दो हज़ार चौबीस से प्रकाशित कर दिया जाएगा एंड क्वालिफाइड डिस्क्वालीफाई और मार्क्स वगैरह, ठीक है। तो यही एक इंपॉर्टेंट आप सभी लोगों को देनी थी। और अगर आपके लिए वीडियो हेल्पफुल है, आपके लिए जानकारी आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों में शेयर करना ना भूलें। वीडियो बने रहने के लिए धन्यवाद।